हेलो दोस्तों, kamat ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे गर्मा गर्म Aloo Ki kachori, जिसे हम गेहूं के आटे से बना के तैयार करेंगे। तो वीडियो पे बने रहना दोस्तों, बिना स्किप करे वीडियो को पूरा देखना। हमने यहाँ पे गेहूं का आटा लिया है, साथ ही इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार और आधे चम्मच अजवाइन को हाथों से क्रश करके डालेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा अच्छे से गूँथ के तैयार करेंगे। तो आटे को हमें बहुत नरम गूँथ के तैयार करना है, तभी जो हमारी कचौड़ी है ना बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होगी। तो इस बात का दोस्तों ध्यान रखना है, आटे को अच्छे से मसल मसल के गूँथना है। यहाँ पे देखिए हमने आटे को अच्छे से गूँथ लिया है। आटे को ढककर 10 से 15 मिनट के लिए सेट होने देंगे, तब तक हम आगे की तैयारी कर लेंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा परथन भी लिया है, सूखा आटा, इसे भी रख देते हैं साइड में। यहाँ पे 3 उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को मैंने पहले ही उबाल लिया था दोस्तों, ताकि ये ठंडा होने पे जो इसका पानी है ना वो सूख जाए। तो आलू का हम छिलका निकाल लेते हैं। जब भी आप कचौड़ी या पूड़ी बनाते हो या समोसे बनाते हो तो दोस्तों आप आलू को पहले ही उबाल लेना। इससे क्या होता है ना, जो आलू में पानी होता है ना वो सूख जाता है। यहाँ पे आप वीडियो में देख सकते हैं आलू जो है ना हमारा बिल्कुल ड्राई हो चुका है। इसे हमने हाथों से तोड़ लिया है। अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी गांठ ना रहे। आप चाहे तो इसे घिस भी सकते हैं या फिर मैशर से अच्छे से मैश कर सकते हैं।
तो दोस्तों अपने आलू को अच्छे से मैश कर लिया है। इसमें कटी हुई हरी मिर्च और नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे। 2 से 3 पिंच हल्दी डालेंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा हमारी Aloo Ki kachori में। 1/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने तीखे के अनुसार भी ले सकते हैं दोस्तों। आधा चम्मच चाट मसाला, 2 से 3 पिंच हींग डाल देंगे और थोड़ी सी कसूरी मेथी को हाथों से क्रश करके डालेंगे। बारीक कटा हरा धनिया और सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिला लेंगे। तो ये हमारा सुपर टेस्टी Aloo Ki kachori का स्टफिंग बनके तैयार हो जाएगा। दोस्तों ये बहुत ही आसान तरीका है। इस तरीके से अगर आपने एक बार Aloo Ki kachori बना लिया ना, यकीन मानिए आप सारे तरीके भूल के ऐसे ही Aloo Ki kachori बनाकर खाओगे। यहाँ पे देखिए हमने आलू में सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। अब इसके हम छोटे छोटे बॉल बनाएंगे ताकि जो हम कचौड़ी बनाए ना वो झटपट से बनके तैयार हो जाए। इस तरीके से हम छोटे छोटे बॉल बना के तैयार करेंगे। तो दोस्तों इस बॉल को आप अपने आवश्यकता के अनुसार बड़ा या छोटा बना सकते हैं।
मैंने यहाँ पे ना तो बहुत ज़्यादा छोटा बॉल को रखा है और ना ही बहुत ज़्यादा बड़ा, मीडियम साइज़ का बॉल बना के हमने तैयार कर लिया है। इसे साइड में रख देते हैं और चलते हैं आटे की तरफ। तो यहाँ पे देखिए आटा अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हमें रोटी के जितनी लोई लेनी है दोस्तों, ना तो बहुत ज़्यादा बड़ी लोई लेनी है ना ही बहुत ज़्यादा छोटी। जैसे कि हम रोटी बनाते हैं ना, बस उतनी बड़ी लोई बनानी है और हाथों से घुमा के कटोरी का शेप दे देना है। और हमने जो पोटैटो का बॉल बनाया है ना, उसे कटोरी के अंदर अच्छे से फिल कर देना है, जैसे कि दोस्तों आपको वीडियो में दिख रहा है। हाथों से घुमा लेंगे अच्छे से। अब इस पर हम लगाएंगे सूखा आटा, जो हमने परथन रखा था ना, बस वो अच्छे से लगा लेना है और हल्के हाथ से इसे हमें बेलना है। तो कचौड़ी को हमें बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना, ना बहुत ज़्यादा छोटा, बस जैसे हम पूड़ी बनाते हैं ना, बस उतनी ही बड़ी हमें बेल के तैयार करना है। अगर आप कचौड़ी को बेल के नहीं बनाना चाहते हो दोस्तों, तो बस आप लोई निकाल के कटोरी का शेप दे दीजिए, उसमें बॉल को अच्छे से फिल कर लीजिए और हाथों से ही घुमा के कचौड़ी बना सकती हैं। हल्के हाथ से इस तरीके से राउंड करेंगे ना, तो बड़े ही आसानी से आपकी कचौड़ी बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए, है ना बहुत आसान तरीका। तो दोस्तों जो भी तरीका आपको पसंद है, इस तरीके से आप गर्मा गर्म पूड़ी बना सकते हैं आलू की और इंजॉय कर सकते हैं। तो चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए तेल को हमने पहले गर्म होने रख दिया था। चेक कर लेते हैं, छोटी सी लोई डालेंगे और ये देखिए हमारी जो लोई है ना, वो अच्छे से बन चुकी है। तो इसका मतलब ये है कि हमारा तेल अच्छे से गर्म है। अब हम गैस का फ्लेम लो करेंगे और लो फ्लेम पे ही हम कचौड़ी को डालकर मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करेंगे, बढ़िया सा कलर आने तक। ये देखिए हमारी फूली फूली लाजवाब आलू की पूड़ी बनके तैयार है। इसे हम निकाल के प्लेट में रख देते हैं और बाकी की कचौड़ियों को भी इसी तरीके से हम बना लेते हैं। तो दोस्तों जब भी आप कचौड़ी या पूड़ी बनाते हो ना आलू की, तो उसे आप मीडियम टू लो फ्लेम पे ही फ्राई करना। फिर आपकी पूड़ी और कचौड़ी, चाहे आप गेहूं के आटे में बनाओ या फिर मैदे में बनाओ, बहुत ही खस्ता बनके तैयार होगी। तो इस बात का दोस्तों आप ध्यान रखना। यहाँ पे देखिए हमने कचौड़ियों को बना लिया है। यहाँ पे मैंने 2 से 3 गर्मा गर्म कचौड़ी बना के तैयार कर लिया है। तो अभी मैं इतना ही बनाऊंगी दोस्तों, बाद में बनाऊंगी जब सब खाएंगे तब तक मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। ये लाजवाब Aloo Ki kachori देख के ना मेरे तो मुंह में पानी आ रहा है दोस्तों। और देखा ना आपने, इस कचौड़ियों को हमने गेहूं के आटे से बना के तैयार किया है, जो देखने में इतना लाजवाब है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। तो दोस्तों आज मैंने खीर भी बनाया है। अगर आपको खीर की पूरी वीडियो देखनी है तो आप मेरे YouTube channel kamat ki rasoi पे देख सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहां से चेक कर सकते हैं।
ये रबड़ीदार खीर के साथ ना आलू की पूड़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। मेरे घर पे तो सभी को बहुत पसंद है। आप कमेंट में ज़रूर बताना कि पूड़ी के साथ आपको क्या खाना पसंद है। दोस्तों प्लीज़ आप सब कमेंट किया करो और बताया करो आप सबको मेरी वीडियो कैसी लगती है। जब आप सब कमेंट करते हो मुझे बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना दोस्तों, और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर करना, और मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना, और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ सबसे पहले आप तक पहुँचे। मिलती हूँ ऐसी ही एक नई वीडियो के साथ। बाय बाय दोस्तों।